अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, Class 8 Subject Mathematics। आज हम लोगों ने अपना चैप्टर नंबर 5 एक्सरसाइज 5.2 के जो रिमेनिंग क्वेश्चंस रह गए हैं वो कंप्लीट करेंगे। पेज नंबर 95 आपके पास और क्वेश्चन नंबर 9 स्टार्ट करना है आज हम, आज हमने। What should be question number 9 आपके पास, what should be added to 4x cube minus 10x square plus 12x plus 6 so that it becomes exactly divisible by 2x plus 1। अब आपसे आपसे पूछा है कि इस पॉलिनोमियल में कौन सी वैल्यू को ऐड करें कि ये एग्जैक्टली डिविजिबल हो जाए इसके साथ। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, दोनों पॉलिनोमियल्स को डिवाइड करेंगे और एट the end कोई रिमेनिंग बचेगा इसके अंदर, रिमाइंडर बचेगा इसके अंदर, तो वो वैल्यू को जब उस पॉलिनोमियल के अंदर ऐड कर देंगे तो फिर ये जब उसे डिवाइड करेंगे तो ये फिर एग्जैक्टली डिविजिबल होगा। इसी तरह से जिस तरह अगर आप सिंपल डिवीजन करते हो उसमें अगर आपके पास कोई रिमाइंडर वैल्यू बचती है, रिमाइंडर को अगर आप उसी वैल्यू में जिसको आप डिवाइड कर रहे हो उस पर ऐड कर दोगे तो फिर बाद में जब उसको डिवाइड दोबारा डिवाइड किया जाएगा तो वो उस नंबर पे एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगा। तो हम क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। Four x cube minus ten x square plus twelve x plus six, इसको हमने डिवाइड करना है टू एक्स प्लस वन के साथ। जिस तरह हमने लास्ट टाइम क्वेश्चन स्टार्ट किया था उसी तरीके से स्टार्ट करेंगे इसको कि अब यहाँ पे फोर एक्स क्यूब है मेरे पास, तो फोर एक्स क्यूब मैं इस टू एक्स को किस वैल्यू से मल्टीप्लाई करूँगा मेरे पास फोर एक्स क्यूब आ जाएगा। तो टू को टू से मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास क्या वैल्यू आएगी, फोर आ जाएगी। अब और x क्या है, x को एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई करूँगा तो एक्स क्यूब आ जाएगा मेरे पास, तो टू एक्स स्क्वायर के साथ इसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो टू एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया जाएगा इसको, तो नीचे वैल्यू क्या आएगी आपके पास फोर एक्स क्यूब। और जब इसको ये इस वैल्यू को आपने इस टर्म के साथ भी उन दोनों टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई करना होता है। यहाँ पे आप जो वैल्यू लिखते हो उसको आपने जो डिवाइड डिवाइड डिवाइज़र होता है उस उसकी तो हर टर्म के साथ मल्टीप्लाई करना होता है। तो टू एक्स स्क्वायर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा two x square, sign change, ये वैल्यू कैंसिल आउट हो गई। यहाँ पे क्या आ जाएगा minus twelve x square plus twelve x plus six. अब हम इसको आगे फॉरवर्ड सॉल्व करेंगे। टू एक्स है, टू एक्स मुझे यहाँ पे क्या लेकर आना है माइनस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, तो मैं टू को सिक्स से मल्टीप्लाई करूँगा और मेरे पास ट्वेल्व आ जाएगा, टू सिक्स ट्वेल्व, और एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास एक्स स्क्वायर आ जाएगा। और इसको मैं माइनस माइनस के साथ करूँगा क्योंकि मुझे यहाँ पे माइनस का साइन चाहिए। Minus plus minus twelve x square, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो plus minus minus six x, sign change, ये वैल्यू कैंसिल आउट हो गई। यहाँ पे ट्वेल्व प्लस सिक्स कितने हो गए एटीन एक्स प्लस सिक्स। अब दोबारा मैं टू को किससे मल्टीप्लाई करूँगा, मेरे पास एटीन आए, नाइन से करेंगे तो मेरे पास क्या आएगा एटीन एक्स, नाइन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा नाइन, साइन चेंज, ये वैल्यू कैंसिल आउट हो गई तो फिर रिमाइंडर क्या बचा आपके पास माइनस थ्री। ये वैल्यू वो वैल्यू है जिसको आप इस पॉलिनोमियल के साथ ऐड करोगे तो आपके पास ये एग्जैक्टली डिविजिबल हो जाएगा। तो ये आपका आंसर क्या आ गया यहाँ पर माइनस थ्री। इसी तरीके से इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, question number ten, the product of two polynomials is six y cube minus eleven y square plus six y minus one. If one polynomial is this, then find the other. आपने सिंपल इन दोनों पॉलिनोमियल्स को, दोनों दो पॉलिनोमियल्स का प्रोडक्ट आपको बेसिकली दिया हुआ है, उसमें से आपने क्या करना है, एक पॉलिनोमियल उसने दिया हुआ है, एक पॉलिनोमियल फाइंड करना है। तो आपने सिंपल इन दोनों पॉलिनोमियल्स को क्या करना है, डिवाइड करना है, आपके पास इसका आंसर आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन है वो हम आगे स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या कह रहा है वो हमें, for what value of p the polynomial three x cube minus seven x square minus nine x plus p becomes exactly divisible by x minus three. अब वो कौन सी यहाँ पे पी की वैल्यू होगी कि ये प्रॉपरली डिवाइड हो जाएगा यहाँ पर एक्स माइनस थ्री के साथ। तो इसको भी सिंपल हम उसी तरीके से स्टार्ट करेंगे, सिंपल डिवीजन के मेथड से। Three x cube minus seven x square minus nine x plus p, तो इसको हमने डिवाइड करना है एक्स माइनस थ्री के साथ। उसी प्रोसेस के साथ स्टार्ट करेंगे और एट द एंड हमने अपने रिमाइंडर से पी की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे मुझे क्या चाहिए, थ्री एक्स क्यूब, तो मैं इसको किससे मल्टीप्लाई करूँगा, थ्री एक्स स्क्वायर के साथ करूँगा, तो मेरे पास ये वैल्यू आएगी थ्री एक्स क्यूब। अब इसको मैं जब थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा तो प्लस माइनस माइनस, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री थ्री ज़ा nine minus nine x square, sign change, ये वैल्यू कैंसिल आउट हो गई है। इसको सॉल्व करेंगे तो मेरे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, two x square minus nine x plus p. अब आगे हमने दोबारा से किससे सॉल्व करना है, यहाँ पे मुझे क्या लेकर आना है, टू एक्स स्क्वायर। मैं एक्स को किससे मल्टीप्लाई करूँगा, प्लस टू एक्स से मल्टीप्लाई करूँगा, तो मेरे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू एक्स स्क्वायर। और जब इसको इससे मल्टीप्लाई किया जाएगा तो plus minus minus two three ज़ीरो सिक्स, यहाँ पे आ जाएगा six x. Again sign change, ये value cancel, plus nine minus nine plus six, इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास वैल्यू क्या आएगी, minus three x plus p. अब आप दोबारा से इस एक्स को यहाँ पे मुझे क्या लेकर आना है, थ्री एक्स लेकर आना है, तो मैं इसको किससे मल्टीप्लाई करूँगा, माइनस थ्री के साथ। माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री एक्स, और जब इस माइनस थ्री को मैं इस थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, माइनस माइनस प्लस, और वैल्यू क्या आएगी, नाइन। नाइन अब वो एक पी वैल्यू, और यहाँ पे उसको मैंने साइड पे थोड़ा करके लिख दिया क्योंकि वो एक कांस्टेंट यहाँ पे एक न्यूमरल है। साइन चेंज, ये वैल्यू कैंसिल आउट हो गई, पीछे क्या बचा आपके पास, पी माइनस नाइन। अब ये मेरे पास, हम सपोज कर लेते हैं कि मेरे पास रिमाइंडर आया और ये एग्जैक्टली डिविजिबल है। अगर एग्जैक्टली डिविजिबल ये होगा तो फिर यहाँ पर ये क्या होगा, p minus nine is equal, remainder हमारे पास किसके इक्वल इक्वल होगा, जीरो के इक्वल होगा। जब इसको हम सोल्व करेंगे तो पी यहाँ माइनस नाइन यहाँ माइनस हो रहा है, उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो पी की वैल्यू मेरे पास क्या आ जाएगी, नाइन। पी की वैल्यू नाइन होगी, जिसमें हमारे पास ये पॉलिनोमियल क्या होगा, एग्जैक्टली डिविजिबल होगा P की नाइन वैल्यू हम यहाँ मेंशन करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास क्या वैल्यू आई थी लास्ट में, नाइन आई थी। जब इसको इसे <laughs> सो पी की जगह नाइन पुट करके सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये पॉलिनोमियल एग्जैक्टली डिविजिबल हो जाएगा। यहाँ पे एक चैप्टर नंबर फाइव यहाँ पे बच्चों कंप्लीट हो गया। इसकी जो आगे सॉल्व रिव्यू एक्सरसाइज है वो आप लोगों ने खुद ट्राई करनी है, और जो एम सी क्यूज़ हैं वो भी आप लोगों ने खुद इसके पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अब आपने स्टडी भी कर ली है, रीड आउट भी कर लिया, सारे क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिए हैं, उसकी आपने ये न्यूमेरिकल्स एम सी क्यूज़ जो है वो आपने खुद सॉल्व करने हैं। बहुत शुक्रिया।